Hello students, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community. और आज आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूं हमारी administrative law लेक्चर सीरीज का एक और वीडियो लेक्चर। आज हम किस बारे में बात करने वाले हैं? आज हम बात करेंगे एक बड़े ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में जो कि कई बार एग्जाम्स में पूछा जाता है, एमसीक्यूज में भी आता है और कई बार सब्जेक्टिव आंसर में भी पूछा जाता है और हो सकता है इंटरव्यू में भी आपसे पूछ लिया जाए। अब चूंकि हम Administrative Law पढ़ रहे हैं और अगर आपने हमारे शुरुआत के वीडियो लेक्चर्स देखे हैं और अगर नहीं देखे हैं तो उसकी प्लेलिस्ट आपको हमारे यूट्यूब चैनल पे मिल जाएगी। अगर आपने देखा है तो आपको हमें समझ में आ जाएगा कि Administrative Law एक लॉ है जो कि नई ब्रांच है और बहुत ज्यादा इवॉल्व कर रहा है। लेकिन एक बात आपको उसके बारे में और पता लग जाएगी कि Administrative Law की एज सच कोई बेयर एक्ट नहीं होती है, इसका कोई अलग से एक्ट नहीं बना हुआ है। ये एक लॉ है जो कि इंटरप्रेट हो हो के इवॉल्व होता जा रहा है। अब इस केस में सबसे पहला सवाल यही आ जाता है कि असल में इसका ओरिजिन कहां है, इसका जेनेसिस कहां से है। और यहीं से शुरुआत होती है इस सवाल की कि Administrative Law और कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ में सुपीरियर कौन, ज्यादा इंपॉर्टेंस किसकी, और दोनों में बीच में अगर कोई ताल्लुक है तो क्या है और अगर डिफरेंस है तो क्या है। क्वेश्चन भी हमेशा यही बनता है और यही हमारा आज का टॉपिक है कि Administrative Law और कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ। बस टॉपिक में आपको केवल यही देखने मिलेगा, Administrative Law और कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ, उसके बीच के रिलेशन और डिफरेंसेस को दोनों को आज हम इस वीडियो लेक्चर में समझेंगे, बहुत इजीली समझेंगे, इसलिए बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं। आपको केवल दो स्लाइड्स में मैं समझा दूंगा कि इन दोनों के बीच में डिफरेंस और रिलेशन क्या है। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले शुरू करने से पहले ये तो जान लें कि दोनों चीजें हैं क्या। Administrative Law हमारा वो टॉपिक है जिसको हम अभी डील कर रहे हैं, जो कि डील करता है एडमिनिस्ट्रेशन से। इसका एक बहुत ब्रीफ इंट्रोडक्शन मैंने पिछले के कुछ वीडियोस में दिया है जो कि आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा, आप जाके देख सकते हैं। कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ जो कि मैं अपने हर लेक्चर में बता ही देता हूं ऑलमोस्ट कि हमारे सभी लॉज का सुप्रीम है, सारे लॉ इसी को चेक करने चाहिए, सारे लॉ इसी को कॉम्प्लीमेंट करने चाहिए और हमारे डेमोक्रेसी की आत्मा है, सोल है और सबसे इंपॉर्टेंट बुक है। और मैं कई बार ये भी कहता हूं कि ये होली बुक है हमारी इंडियन डेमोक्रेसी की। ठीक है सर, तो आज हम Administrative Law और कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ के बीच की ही बात करेंगे। सबसे पहले क्या बात करते हैं, डिफरेंसेस की। डिफरेंसेस एज सच ऐसा नहीं है कि ये इस डोमेन को टच करता है, ये इस डोमेन को टच करता है। ये केवल ये बता रहा है कि Administrative Law किस तरह से कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ से अलग है। कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ अपनी जगह पे एक रिजिड है, अपनी जगह पे होल्ड बना के रखा हुआ है। बस Administrative Law क्या है, थोड़ा सा उसी का एक पेज है, उससे अलग एक किताब नहीं है। चलिए जल्दी से देखना शुरू करते हैं। Constitutional law is a genus और administrative law is a species. अब आप लोग बोलेंगे कि क्या बायोलॉजी शुरू कर दिया सर, जीनस और स्पीशीज क्या होता है। बस आप कायदे से इतना समझ लीजिए कि ये बड़ा सर्कल क्या है, कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ है, और इसी के अंदर एक छोटा सर्कल है Administrative Law. ये पहला पॉइंट इसी के बारे में बात करता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Constitutional law deals with various organs of the state. Constitutional law क्या करता है, स्टेट के वेरियस ऑर्गन, जो हमें पता है भाई, जुडिशरी के बारे में भी कॉन्स्टिट्यूशन में डिस्कस किया गया है, लेजिस्लेचर के बारे में भी किया गया है, एग्जीक्यूटिव के बारे में भी किया गया है, लेकिन it deals with those organs as in motion, यानी कि Administrative Law केवल उन ऑर्गन्स के बारे में बात करता है, उन फंक्शंस के बारे में बात करता है जिसको वो स्पेसिफिकली डील कर रहा होता है। यानी Administrative Law के एम्बिट में जो ऑर्गन आ रहे हैं केवल उन्हीं के बारे में बात कर रहा है, और कॉन्स्टिट्यूशन सारे के सारे जो स्टेट के ऑर्गन्स हैं उनके बारे में बात करता है। एक तरह से उनका सोर्स है कौन? कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ। ठीक है, it deals with the structure of the state. State का स्ट्रक्चर क्या होगा वो कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ बताता है। It deals with the function of the state, यानी कि स्टेट का फंक्शन क्या होगा वो बताएगा Administrative Law. क्यों? क्योंकि वो एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी है, इंप्लीमेंटिंग अथॉरिटी है, फंक्शनिंग को मॉनिटर करने वाली और उसको ऑर्गेनाइज करने वाली अथॉरिटी है। और कॉन्स्टिट्यूशन क्या है, वो वो अथॉरिटी है जो कि बताएगी कि स्टेट होगा, उसका स्ट्रक्चर ये होगा, यानी कि वो एक ओरिजिनेटिंग अथॉरिटी है, इसीलिए कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ यहाँ पे डिफरेंस ये हुआ। ठीक है, it is the highest law, it is the subordinate to constitutional law. ये तो जाहिर सी बात है भाई कि जो हाईएस्ट लॉ हमारी कंट्री में कौन सा है, कॉन्स्टिट्यूशन, उसके नीचे कहीं एक छोटा सा अंश है उसका Administrative Law. इसलिए हम ये भी कह सकते हैं कि Administrative Law की इजाद कहां से हुई है, कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ से ही हुई है। ठीक है, it gives the guidelines with regard to the general principles, it touches almost all branches of law in the country. ये क्या कह रहा है, ये गाइडलाइन देता है किसके बारे में, जनरल प्रिंसिपल्स के बारे में, जो कि हमारी डेमोक्रेसी के लिए इंपॉर्टेंट है, जो, जो हमारी डेमोक्रेसी के जनरल प्रिंसिपल्स है जो हर जगह फॉलो होते हैं, और उसके साथ ही साथ वो सारे लॉ की ब्रांचेस जो हमारी कंट्री में चल रही हैं उनको कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया टच करता है, और वो कहीं ना कहीं उसकी रूट जो है कॉन्स्टिट्यूशन से एक धागा तो हमेशा जुड़ा होगा। अब यहाँ पे क्या लिखा है, it deals in detail with the powers and functions of the administrative authorities. ये बहुत छोटा है, ये केवल एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी की क्या पावर है, क्या फंक्शन है, वो कैसे काम करेंगे, केवल इसी के बारे में बात करता है। ठीक है सर, आखिरी पॉइंट क्या है, it also gives the guidelines about the international relations. ये कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के बेस पे ही हम डिसाइड करते हैं कि हमारा इंटरनेशनल टर्म्स कैसे होंगे, हमारे इंडिया के कौन से लॉज इससे खराब या ब-, ब-, गलत नहीं साबित होने चाहिए, उनको कोई नुकसान नहीं पहुंचना चाहिए, हमारे सिटीजन्स कैसे जाएंगे, ये सब चीजें कहाँ दी हुई हैं, कॉन्स्टिट्यूशन में दी हुई हैं कि हमारे जो हमारे कंट्री के जो सिटीजन है उनको हमारे कंट्री की सिटीजनशिप कैसे मिलेगी, कोई फॉरेन चला जाए तो क्या होगा, कोई फॉरेन से आ जाए तब क्या होगा, सब का सब जो बेस है वो कॉन्स्टिट्यूशन है। जबकि Administrative Law में इंटरनेशनल रिलेशंस के बारे में कोई बात नहीं है। इसका मतलब कॉन्स्टिट्यूशन ना सिर्फ हमारे देश के लिए बल्कि हमारी आउटसाइड द कंट्री क्या पॉलिसीज रहेंगी काफी हद तक उसको इन्फ्लुएंस करता है, लेकिन Administrative Law केवल हमारी कंट्री के अंदर के एडमिनिस्ट्रेशन को डील करता है। तो ये मेजर कुछ छह हमारे पास डिफरेंसेस थे। आगे बढ़ते हैं और अब हम डिस्कस करेंगे किसको, रिलेशनशिप को, दोनों के बीच रिलेशनशिप क्या है। Constitutional law is the most essential origin of administrative law, यानी कि Administrative Law का जो सबसे इंपॉर्टेंट ओरिजिन है वो कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ है, जो कि मैंने एक वीडियो लेक्चर में आपको बता भी दिया जिसमें हमने डिस्कस किया था sources of administrative law में। वहां मैंने बहुत अच्छे से डिस्कस किया कि सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट और सबसे प्राइमरी सोर्स है कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ, किसका, Administrative Law का। ठीक है, the relationship between constitutional law and administrative law is that the constitutional law is the source and soul of the administrative law. Source and soul को आप समझ लीजिए, सोर्स मतलब कि जहां से वो निकला और सोल मतलब उसकी आत्मा, दोनों Administrative Law की कौन है, constitutional law. In short constitutional law is the parent of administrative law. एक तरह से वो उसके कौन है, पेरेंट है, कौन, कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ, किसका, Administrative Law का। It is evident that administrative law cannot perform its roles and responsibilities without the presence of constitution. बिना कॉन्स्टिट्यूशन के प्रेजेंस के, बिना उसके कॉन्फिडेंस के Administrative Law का कोई भी काम नहीं हो सकता है। इसीलिए Administrative Law काफी हद तक रिलेटेड है। एक अगर कॉन्स्टिट्यूशन ये है तो उसी का एक छोटा सा अंग है क्या, Administrative law. ठीक है, administrative law is completely dependent on the constitution of India. इसलिए आपको अगर क्वेश्चन आता है कि रिलेशनशिप क्या है तो आपको यही समझाना है कि administrative law हर एक तरीके से रिलेटेड है किससे, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया से, और बगैर कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के administrative law की कोई प्रेजेंस नहीं है। और यहाँ पे हमारा ये टॉपिक भी खत्म हुआ जहां पे हमने डिस्कस किया administrative law और कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ के बारे में। हम पढ़ रहे हैं administrative law. अगर आपको अभी भी मन में कोई डाउट है या कोई टॉपिक अगर ऐसा है जो आपका कवर नहीं हुआ है, आपके सिलेबस में है और आप चाहते हैं कि उसके बारे में कुछ डिस्कशन हो, तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। अगर ये वीडियोस आपके लिए हेल्पफुल है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और उसके साथ ही साथ अगर आपको कोई ऐसी हेल्प चाहिए जिसमें आपको administrative law को पूरे अच्छी तरह से समझना है और पढ़ना है तो आप इस वीडियो लेक्चर सीरीज को फॉलो अप करते रहिए। आप हमारी प्लेलिस्ट को जाके देख सकते हैं आप, जहां पे हम पूरे administrative law को खत्म कर देंगे और हमने एक मेजर पोर्शन जो है काफी हद तक कवर किया भी है। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ जिसमें हम डिस्कस करेंगे एक नया टॉपिक administrative law का। तब तक के लिए thank you and have a very good day.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।